हेलो, आप लोग कैसे हैं? आशा है कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बना, बनाने जा रहे हैं Lehsun Adrakh का चटपटा Aachar। इसके लिए मैंने Lehsun लिया है, Adrakh लिया है, Adrakh को छील काट लिया है। ये कसा हुआ Adrakh और Lehsun मिक्स है। पहले मैंने Adrakh को छोटे छोटे टुकड़े में काट लिया है। काटने के बाद ये कस रहे हैं। अब ये कसा हुआ Adrakh तैयार हो गया है। अब इसको एक हम प्लेट में खाली कर लेंगे या थाली प्लेट में किसी में भी खाली कर लेंगे। उसके बाद हमने इसमें जो है हरा मिर्च थोड़ा सा काट के मिला लिया है। पका हुआ मिर्च था उसको भी डाल लिया है। भरने वाला जो मिर्च मिर्चा होता है उसको काटा है। इसी में छिला हुआ खड़ा Lehsun भी है। Lehsun को कसा नहीं है, Lehsun खड़ा है। अब इसको हम सब एक में मिला लेंगे। और इसमें अमचूर डाल दिया है, थोड़ा सा खट्टा स्वाद आ जाए इसके लिए इसमें आम का अमचूर डाल दिया है। अब इसमें धनिया पाउडर डाल रहे हैं भुना हुआ, और भुना हुआ मसाला, कलौंजी, सौंफ, मंगरेल, जीरा, मेथी और राई जो पिसा हुआ रखे हैं उसको भी डाल रहे हैं। ये जो भरुआ मिर्चा में यूज होता है वो मसाला, इसको भी डाल दिए हैं। इसके बाद फिर इसमें हींग डालेंगे थोड़ा सा स्वादानुसार। हींग थोड़ा ज़्यादा डालिए, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसके बाद इसमें नमक डालेंगे। नमक थोड़ा ज़्यादा ही डालिएगा क्योंकि नमक पड़ा रहता है, बहुत चटक मत कीजिएगा, लेकिन अच्छा भी एकदम बराबर रहे। उसके बाद इसमें कड़वा तेल ऐड करेंगे। अब इसको सबको एक मिला लेंगे अच्छे से खूब। मिलाने के बाद इसको सबको खूब अच्छे से मिला लेंगे। तेल ज़्यादा मत डालिएगा, इतना डालिएगा कि अच्छे से मिल जाए सब। अभी मेरा चटपटा Aachar तैयार हो गया है।
अब इसको हम जो है एक उसमें शीशे के जार में डिब्बे में भर के रख देंगे। रखने के बाद एक हफ़्ते धूप में रखने के बाद ये तैयार हो जाएगा। अभी मेरा अचार तैयार हो गया है। अब इसको एक शीशे के जार में भर के आप रख दीजिए धूप में। एक हफ़्ते के बाद खाने लायक तैयार हो जाएगा। ये रेसिपी आपको कैसी लगी देख के बताइए। लाइक कीजिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नमस्ते।